गले में फूलों की माला और चेहरे पर ये मुस्कान देखिए और भारत मां के जयकारे सुनिए। ये जयकारे यूं ही नहीं लग रहे, ये जयकारे लग रहे हैं क्योंकि इन लोगों ने भारत की धरती पर कदम रखा है। बता दें कि अफगानिस्तान में तालिबान राज शुरू होते ही हालात बदलने लग गए। लोग इधर से उधर भाग रहे हैं, पूरे देश में अफरा तफरी मची हुई है। ऐसे में हर देश को अपने नागरिकों की चिंता सताने लगी, तो भारत ने भी वहां फंसे अपने नागरिकों को निकालने का अभियान तेज कर दिया है। और इसी के तहत वायुसेना का C-17 globemaster विमान करीब भारतीय राजदूत समेत 120 से अधिक अधिकारियों को लेकर jamnagar पहुंचा। C-17 ने काबुल से उड़ान भरी और jamnagar में लैंड हुआ। बता दें कि इससे पहले सोमवार को C-17 globemaster विमान करीब 150 लोगों को लेकर भारत पहुंचा था। और ये सीधी तस्वीरें हैं jamnagar हवाई अड्डे की, जहां गर्मजोशी के साथ काबुल से आए लोगों का स्वागत किया गया। बता दें कि तालिबान के कब्जे के बाद से ही काबुल एयरपोर्ट पर भीड़ जुटनी शुरू हो गई। बसों की तरह लोग प्लेन में चढ़ने लगे। हालात काबू से बाहर हो गए हैं। काबुल एयरपोर्ट से सभी कमर्शियल फ्लाइट्स को उड़ान भरने से रोक दिया गया है। ऐसे में अफगानिस्तान में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए वायुसेना के 2 C-17 globemaster विमानों को काबुल रवाना किया गया था। सूत्रों की माने तो काबुल एयरपोर्ट पर लोगों की भीड़ को देखते हुए वहां विमानों की लैंडिंग नहीं हो पाई थी। इसके बाद ताजिकिस्तान के एक एयरपोर्ट पर विमानों को उतारा गया। फिर अमेरिकी बेड़े की मदद से विमान काबुल पहुंचा। वहां से एक विमान ईरानी वायु क्षेत्र का इस्तेमाल करके करीब 150 लोगों को लेकर सोमवार को हिंडन एयरफोर्स स्टेशन पर उतरा था और अब ये तस्वीर सामने आई है। भारत इस कोशिश में लगा हुआ है कि वो जल्द से जल्द भारतीयों को सकुशल बाहर निकाल लाए।